हेलो फ्रेंड्स, कुक विटीस चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे फ्रूटी फ्रूटी आप असानी से घर पर बना सकते हैं वैसे भी बच्चों की छुटिया हो गई है दोपैर के समय बच्चों का कुछ थंडा और मीठा पीने का मन करता है दो पके हुए आम, एक कच्चा आम, जिसे हम अंबी भी कहते हैं कहीं कहीं जगे इसे कैरी भी कहा जाता है एक बाउलचीनी, पानी ये मैंने दो पके हुए आम ले लिये हैं आम हमारे मेठे होने चाहिए एक कच्चा आम ले लिया है, कच्चा आम थोड़ा छोटा ही ले नहीं तो हमारी फ्रूटी खट्टी वनेगी और एक बाउल चीनी ले ले आम को अच्छे से धोले, काट ले और कच्चे आम को, अंबी को भी अच्छे से धोले और काट ले अब हम इसे बॉइल करेंगे, कुकर में आम डालें और कच्चा आम भी डाल दें देड़ गिलास पाने डालें कुकर को बंद कर दें और 3-4 विसल लाने तक आम को अच्छे से पका लें आम हमारे अच्छे से गल जाने चाहिए इस बात का ध्यान रखें दूसरी गैस पर हम चासनी त्यार करेंगे, डेड़ गिलास पाने डालें और एक बाउल चीनी डालें गैस की फ्लेम को ओन कर दें हमें इसे तब तक पकाना है जब तक चीनी हमारी पानी में घुल ना जाए बीच बीच में इसे चलाते रहें ये देखिए चीनी पानी में घुल गई है अब गैस की फ्लेम को बंद कर दें और इसे ठंडा होने दें कुकर भी हमारा ठंडा हो गया है अब हम इसे खोल लेते हैं आम हमारे गल गए हैं अब हम इसे मिक्सी में ग्राइंड करेंगे आम को जार में डालें ये देखिए मैंने सारा आम जार में डाल लिया है अब हम इसे ग्राइंड करेंगे आम हमारा ग्राइंड हो गया है अब इसे चान लें ये देखिए सारा आम मैंने चान लिया है मैंगो प्यूरी हमारी रेड़ी है अब हम इसमें चाशनी मिलाएंगे थोड़ा थोड़ा करके मिलाएं और मिक्स करते जाएं थोड़ा थोड़ा करके मिलाते जाएं और मिक्स करते जाएं फ्रूटी की कंसिस्टेंटसी तक हम इसे मिक्स करेंगे थोड़ा सा टेस्ट करके देख ले अगर कम मीठा लग रहा है तो हम और चाशनी डालेंगे अगर मीठा ठीक है तो आप थंड़ा पानी डालेंग ये थोड़ा मीठा कम लग रहा है इसलिए मैंने चाशनी डाली है अगर आपको मीठा ठीक लग रहा है तो आप थंड़ा पानी डालेंग फ्रूटी की कंसिस्टेंसी तक हम इसे मिक्स करना है ये देखिए mango fruity हमारी ready है अगर आप थोड़ा dark color चाते हैं तो orange food color आप इसमें add कर सकते हैं फ्रिज में रखके इसे ठंडा करें ये देखिए मैंने इसे ठंडा कर लिया है अब हम इसे classes में serve करेंगे mango fruity हमारी ready है आप भी बनाइए enjoy कीजिए और हमें comments करके जरूर बताएए कि आपको मेरी recipe कैसी लगी वीडियो पसंद आने पर इसे like करें अपने friends और relatives के भी share करें और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें फिर मिलेंगे एक नए recipe के साथ thanks for watching goodbye आप हमारी ये वीडियो भी देख सकते हैं